शहर में प्यार में पागल आशिक ने अपनी ही प्रेमिका को पहले कार में बंधक बना लिया और फिर गाड़ी में ही रखी शराब की बोतल को सिर पर दे मारा। लड़की के शोर मचाने पर आसिक लड़की को एक इमारत की छत पर ले गया और फेंकने की धमकी देने लगा। इससे पहले कि लड़की कुछ समझती उसने तुरंत आशिक को चकमा दिया और वहां से फरार हो गई। खुद को बचाने के बाद लड़की ने पूरी घटना की जानकारी पुलिस को दी और आरोपी को गिरफ्तार कराया। स्कीम चौहत्तर निवासी तेईस वर्षीय युवती के द्वारा शिकायत करने पर नरीमन पॉइंट निवासी विशाल भोजवानी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। युवती ने पुलिस को की गई शिकायत में बताया है कि शहर में रहकर शादी समारोह में इवेंट और कैटरिंग मैनेजमेंट का वर्क करती है। बीते कुछ महीने पहले उसकी मुलाकात एक विशाल नाम के लड़के से हो गई। युवती का कहना है कि दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करने लगे और शादी का वादा भी किया। कुछ महीने बाद ही विशाल युवती पर शक करने लगा और इसी कारण दोनों के बीच मारपीट होने लगी। कई बार वह छोटी छोटी बात पर भी घर लेकर जाता था और पिटाई करता था, जिसके चलते विशाल से पूरी तरह से बातचीत बंद कर दी। बीती शनिवार की रात को भी विशाल कार लेकर आया और बार बार मिलने के लिए बुलाने लगा। मना करने पर उसने जबरन हाथ खींचकर कार में बैठा लिया और बाईपास मांग लिया टोल नाका ले गया। कार के बाईपास पहुंचते ही विशाल ने कार लॉक कर दी और जमकर मारपीट की। मारपीट के दौरान ही उसने कार में रखी बीयर की बोतल सिर पर मारकर फोड़ दी। तड़के करीब चार बजे नरीमन पॉइंट स्थित इमारत की छत पर ले गया। उसने फेंकने की धमकी दी। किसी तरह विशाल के चुंगल से छूटकर युवती ने पुलिस को घटना की जानकारी दी। रविवार दोपहर पुलिस ने विशाल को बातचीत के लिए थाने बुलाया और गिरफ्तार कर लिया।